दोस्तों, यदि आप भी sahara refund portal पर अपना रिफंड पाने के लिए ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो अभी साइट काफ़ी स्मूथ चल रही है। अभी आप पंजीकरण कर सकते हैं बिना किसी परेशानी के। इस video में हम आपको लाइव प्रोसेस दिखाने जा रहे हैं कि sahara refund portal पर आप कैसे, अगर आपने भी सहारा में निवेश किया था तो कैसे आप रिफंड ले सकते हैं, कौन-कौन सी डिटेल आपको फिल करनी है और कौन सी डिटेल कैसे फिल करनी है, डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड करनी है, उन तमाम जानकारी को हम आपको बताएंगे। क्योंकि काफ़ी सारे डिटेल को भरने में अगर आप मिस्टेक करेंगे तो आपकी जो राशि है जो मिलने वाली है वो राशि भी आपको नहीं मिलेगी। तो इसलिए video को थोड़ा सा समय देकर देखिएगा, एक एक पॉइंट को हम क्लियर करते हुए इस video में सारी जानकारी को आपको लाइव दिखाने जा रहे हैं। Video अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इस प्रकार की सभी video जो है आप तक मिलती रहेगी। इससे जुड़ी पूरी जानकारी sahara refund portal के website पर आकर आप समझ सकते हैं या डायरेक्ट आप गूगल में टाइप करेंगे Online Update STM, first website मिलेगा online update S T M dot in का, और सरकारी योजना में मिलेगा sahara refund online apply, जिस पर क्लिक करेंगे तो जहां पर हमने इसके रिगार्डिंग सभी जानकारी को बताया है जिससे आप समझ सकते हैं। नीचे आना है, डायरेक्ट आपको ऑनलाइन अप्लाई का लिंक मिलता है। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करने का है। अगर आप रजिस्ट्रेशन कर देते हैं, कोई डिटेल अगर उपलब्ध नहीं होती है वहीं छोड़ देते हो तो डायरेक्ट आप लॉगिन भी कर सकते हैं, कहीं भी कोई परेशानी आपको नहीं होगी। अगर आप चाहे ऑफिशियल Website पर जाना तो डायरेक्ट ऑफिशियल Website पर भी जाएंगे तो आपके सामने इनका ऑफिशियल Website खुलेगा, जहां पर सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना है। अगर रजिस्ट्रेशन कर देते तो लॉगिन पर आएंगे। तो अभी हम आपको शुरू से सभी डिटेल बता रहे हैं। तो यहाँ पर डिपॉजिटर रजिस्ट्रेशन का विकल्प मिलता है जिस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपने आधार का लास्ट चार डिजिट डालना है और यहाँ पर आपको आधार लिंक मोबाइल नंबर डालना है। ध्यान रखना है, अगर आपको आधार से मोबाइल नंबर अभी तक लिंक नहीं है या जिन भी निवेशक का अभी तक आधार से मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो वो अपना पैसा रिफंड के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते हैं, इसका ध्यान रखना है। तो वो नंबर डालना है जो लिंक होगा और गेट ओटीपी वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। आधार से जुड़ा मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी को आपको यहाँ से वेरीफाई करना है और थोड़ा सा वेट करना है। इस प्रकार देखेंगे आपके सामने एक पॉपअप आएगा जिसमें आपको डिपॉजिटर का जो भी आधार डेटा है उनका ये पूरा ऑथेंटिकेशन करता है, तो उसके बेस पर ही आपकी आगे की प्रक्रिया फिल होगी। तो सिंपली आपको कुछ करना है नहीं, नेक्स्ट का जो विकल्प मिलता है जिस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको पर्सनल डिटेल फिल करनी होती है जिसमें आपको आधार नंबर का पूरा डिजिट फिल करना होगा और गेट ओटीपी के विकल्प पर क्लिक करेंगे। आधार से जुड़ा जो मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करेंगे और वेरीफाई ओटीपी वाले विकल्प पर क्लिक करना है।
इस प्रकार आपकी जो भी डिटेल है आधार से फैच होती है, जैसे आपका नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ, आपके पिता का नाम या कोई महिला है तो उनके हस्बैंड का नाम मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पर देखेंगे आधार सीडेड बैंक अकाउंट आपको मिलता है, बैंक का नाम सिर्फ मिलता है कि किस बैंक में आपकी राशि जाएगी, क्योंकि यहाँ पर कहीं भी आपसे अकाउंट नंबर नहीं मांगी जाती कि किस अकाउंट में आप पैसा लेंगे। जो आपके आधार से बैंक सीडेड है उसी में आपकी राशि मिल जाएगी, आपको परेशान होना नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पर आप चाहे तो ईमेल आईडी है तो उसको दे सकते हैं, नहीं है तो इसको छोड़ेंगे। और एक ऑप्शन यहाँ पर नेक्स्ट का मिलता है जिस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ से आपको क्लेम डिटेल सबसे पहले डालनी है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर बोला गया कि सोसाइटी नेम आप बताएं। देखिए अभी फिलहाल जो है इन चार प्रकार के सोसाइटी में अगर आपने निवेश किया है तो इसके लिए पंजीकरण कर सकते हैं। तो ये सोसाइटी नेम आपको कहाँ से मिलेगा, तो आपके पास जो बॉन्ड होंगे उस बॉन्ड पे आप देखेंगे तो ऊपर में ही आपको ये डिटेल मिल जाती है, Sahara credit corporation society limited इनका है। आपका हो सकता है कोई अलग हो, जो चार प्रकार के हमने आपको बताया कि उन चार प्रकार में अगर आपकी निवेश हुई है तभी आप इसके लिए पंजीकरण अभी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको नाम मिल जाएगा, सोसाइटी का नाम आपको यहीं पर देखने को मिल जाएगा। फिर आपको यहाँ पर आना है और सोसाइटी नेम है जो वहाँ पर आपको मिलता है उसको यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। अब आपको यहाँ पर मेंबरशिप नंबर आपको डालना है। तो फिर वही बॉन्ड आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर देखेंगे एक आपको नंबर मिलता है जो कि आपके मेंबरशिप नंबर है जो यहाँ पर आपको मिलता है। इसी नंबर को क्या करना है, इस फॉर्म फिलअप करने में जो आपसे डिटेल मांगी जाती है मेंबरशिप नंबर उसको फिल करेंगे। अब यहाँ पर अकाउंट नंबर मांगी जाता है, ये नहीं कि आप अपना बैंक अकाउंट दे देंगे, ये गलती आपको नहीं करना है, क्योंकि अकाउंट नंबर की भी जानकारी आप जब अपने बॉन्ड को देखेंगे तो इसी बॉन्ड पर आपको वो डिटेल मिल जाएगी, जो कि यहाँ पर आप देखेंगे अकाउंट नंबर कर कर आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर दे दिया गया है, इसी अकाउंट नंबर को डालना है। अब बहुत सारे व्यक्ति ऐसे भी हैं जिनके बॉन्ड पर अकाउंट नंबर नहीं दिए गए हैं, वो क्या डालेंगे। तो देखिए उस स्थिति में आप अपने नज़दीकी जो सहारा ऑफिस है वहां पर जाकर आप मिल सकते हैं, या आप अपने एजेंट या सहारा के कोई एजेंट है उनसे भी आप पूछ सकते हैं आगे की डिटेल। हालांकि अकाउंट नंबर लगभग लोगों के पास है ही, आप इस चीज़ को ध्यान रखिए। अगर नहीं है तो देखिए एक और भी डिटेल है जहां पर ये स्टार नहीं लगा है, वो डिटेल आप छोड़ भी सकते हैं। जैसे अकाउंट नंबर नहीं है तो इसको आप छोड़ सकते हैं, रिसिप्ट नंबर नहीं है तो छोड़ सकते हैं, लेकिन सभी डिटेल आपके बॉन्ड पर होगी। जैसे रिसिप्ट नंबर में आप क्या डालेंगे तो यहाँ पर देखिए रिसिप्ट नंबर आपको मिलता है, इसी रिसिप्ट नंबर को आपको यहाँ पर पूछी गई है जिसमें आपको फिल करनी है। साथ ही साथ सर्टिफिकेट नंबर या पासबुक नंबर आपको डालना है। तो सर्टिफिकेट नंबर और पासबुक नंबर कहाँ से मिलेगा, तो इसी बॉन्ड पर आप देखेंगे तो एक यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर आपको यहाँ पर देखने को मिलता है जो आपको वहां पर फिल करनी है। या ये नंबर जो है ऊपर में ही आपको मोटे अक्षर में मिलता है, ये आपके सर्टिफिकेट नंबर हो जाएंगे। अब अगला डिटेल जो है आपको अकाउंट ओपनिंग डेट पूछी जाती है, मतलब इसमें आपने खाता कब खुलवाया था। तो इसी बॉन्ड पर जब आप आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिल जाता है, जैसे आपने जो अकाउंट खुलवाया था वो डेट यहाँ पर मिलता है ऑन डेट, ये आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, तो यही डेट आपको डालना है। यहाँ पर बहुत सारे व्यक्ति ये बोलते हैं कि सर हमारा जो है मैच्योरिटी डेट जो है अभी तक पूरा नहीं हुआ है तो हम पंजीकरण करें या छोड़ दें। तो देखिए ऐसा बिल्कुल भी मत करें। अगर आपकी मैच्योरिटी डेट जो है अगर पूरा नहीं भी हुआ है, अगर मान लीजिए तेईस चौबीस में हो रहा है, फिर भी आपको जो है रिफंड के लिए रजिस्ट्रेशन कर देना है, क्योंकि ये जो कंपनी है ये ऑलरेडी बंद हो चुकी है, तो राशि जितनी जल्दी हो सके आपको निकाल ही लेना है इसमें। फिर यहाँ पर देखेंगे आपसे डिपॉजिट अमाउंट पूछी जाती है, मतलब इसमें आपने कितना पैसा लगाया है। जो डिपॉजिट अकाउंट अमाउंट पूछी जाती है तो इसकी जानकारी भी आपको यहाँ पर मिलती है कि इसमें जो है आपने कितना पैसा निवेश किया है वो जानकारी आपको मिलता है। जैसे इन्होंने पाँच हज़ार किया है तो यहाँ पर फाइव थाउजेंड देखने को मिल रहा है, तो यही अमाउंट आपको यहाँ पर फिल करनी है। साथ ही साथ यहाँ पर देखिए दो डिटेल है, अगर आपने इससे कोई पेमेंट अगर रिसीव्ड किया है तो उस केस में आप यहाँ पर बताएंगे और कितना पैसा रिसीव किया वो जानकारी देंगे। इसके अलावा अगर आपने इससे कोई लोन लिया है तो आप वो बताएंगे, और लोन लिया है तो कितना लिया था और लोन पे अगर आपने किया तो कितना किया वो जानकारी देनी है। अगर आपने नहीं लिया है तो दोनों बॉक्स को ऐसे ही छोड़ेंगे और यहाँ पर आपको वो जो बॉन्ड है जो अभी हमने आपको दिखाया, इस बॉन्ड को ही आपको क्या करना है यहाँ पर अपलोड करना होगा। अब ध्यान रखेंगे बॉन्ड को अपलोड करते समय आपकी साइज जो होगी पीएनजी, जेपीजी, जेपीईजी इसी फॉर्मेट में और पीडीएफ फॉर्मेट में होगी, जो कि 200 केबी के इक्वल होगा या इससे कम होनी चाहिए, इसका ध्यान रखना है। अब यहाँ से चूज करेंगे, इसको अपलोड करेंगे और उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है ऐड क्लेम का, जिस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ नीचे देखेंगे तो आपका जो भी सोसाइटी नाम है, मेंबरशिप नंबर है और सभी जो डिटेल है आपका यहाँ पर ऐड हो जाता है। अगर आपको इसमें कोई गलती लगता है तो अभी एडिट करेंगे या आप चाहे तो इसको डिलीट करके दोबारा से भी डाल सकते हैं। अब बहुत सारे ऐसे भी व्यक्ति हैं जिन्होंने एक से अधिक जो है निवेश किया है, यानी कोई पाँच हज़ार किया है, दूसरा में उन्होंने दस हज़ार लगाया है, पंद्रह हज़ार लगाया, बीस हज़ार लगाया है, कुल मिलाकर उनके पास तीन चार बॉन्ड है और तीन चार निवेश उन्होंने किया है। या वो निवेश आप जो हो सकता है उसी जो सोसाइटी में किया हो या अलग कोई सोसाइटी में किया हो, तो उस स्थिति में आपको क्या करना है, एक सोसाइटी जो आपके पास है उसको ऐड करना है, जो आपके पास बॉन्ड होंगे उसको ऐड कर लीजिए। फिर आपको दूसरा बॉन्ड के अनुसार जो बॉन्ड हमने आपको दिखाया इसी बॉन्ड पर फिर आपको सोसाइटी का नाम देख लेना है और जो डिटेल आपको यहाँ पर मांगी जाती है जिसके बारे में हमने पूरी डिटेल बताया है उसी अनुसार पुनः उसको ऐड करना है। तो यहाँ पर वो भी आपको यहाँ से ऐड कर कर ऐड करेंगे तो नीचे में देखने को मिल जाएगा। तो इस प्रकार अगर आपने जितने भी निवेश किया दस, बीस, पचास, तो सभी को यहाँ पर आपको ऐड करना है और यहाँ से आपको सिंपली क्या करना है, नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। सारा डिटेल आपका ये सही होना चाहिए। क्लेम डिटेल जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसमें कोई डिटेल आपको गलत नहीं भरना है वरना आपकी पैसा जो है अटक सकती है। जैसे ही आप नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक फॉर्म आपको जनरेट होता है, एक ऑप्शन यहाँ पर भी मिलता है जनरेट फॉर्म रिक्वेस्ट का, जिस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो जनरेट फॉर्म है यहाँ से आपका आ जाता है, जिसको सिंपली क्या करना है यहाँ से पहले डाउनलोड कर लेना है और आपके पास प्रिंटर है तो इसको सबसे पहले क्या करना है, इसको प्रिंट करना है या आप अपने नज़दीकी किसी भी दुकान पर जाकर इस फॉर्म को क्या करेंगे, प्रिंट करवाएंगे। अब समझिए इस डिटेल में क्या-क्या भरना है उसकी जानकारी। सबसे पहले एक फोटो आपको चिपकानी है और फोटो पे लिखा हुआ है कि क्रॉस साइन होनी चाहिए। क्रॉस साइन का मतलब ये है कि फोटो पर इस प्रकार तिरछा साइन होनी चाहिए, जैसे पैन कार्ड पर आप साइन करते हैं उस फॉर्म पे, उस अनुसार इस पर आपकी साइन होगी। साथ ही साथ यहाँ पर देखिए कुछ डिटेल आपसे पूछी जाती है, जैसे बैंक का नाम आपको भरना है तो बैंक का नाम कौन सा भरेंगे, तो जो राशि आपको दिखा रहा था शुरू में ही कि आधार सीडिंग बैंक का नाम, तो वही बैंक का नाम आपको बताना है जो शुरू में आपको आधार सीडिंग में देखने को मिला है, उस बैंक अकाउंट का नाम डालेंगे। साथ ही साथ आपकी जो जमा राशि है कितनी है, कितना का आपने जो मैच्योरिटी है वो लिया था उसकी जानकारी देंगे, कितना का बॉन्ड है वो अमाउंट यहाँ पर डाल देना है। नीचे आपको आना है, यहाँ पर जो जानकारी आपने फिल किया था उसी अनुसार देखने को मिलता है, कुछ करना है नहीं। सिंपली नीचे आकर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक सिग्नेचर करना है और यहाँ पर पैलेस लिखना है और मोबाइल नंबर डाल देना है। हो सकता है बहुत सारे ऐसे भी व्यक्ति हैं जो साइन नहीं करते हैं, वैसे स्थिति में उनका अंगूठा भी लगा सकते हैं, कहीं से कोई परेशानी नहीं होगी। और इसको क्या करना है, पुनः स्कैन कर कर क्या करेंगे, इसको अपलोड करेंगे। फिर इसी Website पर आएंगे आप और यहाँ पर जो नेक्स्ट वाले ऑप्शन मिलता है जिस पर जब आप क्लिक करेंगे तो बताया गया है कि इस फॉर्म को जो है आपको अपलोड करना है। लेकिन ध्यान रखेंगे इस फॉर्म में जो भी डिटेल आपने भरा है उसको एक बार मिलान जरूर करेंगे, कोई डिटेल बाद में चेंज नहीं होगी, इस चीज़ को ध्यान रखना है। तो उसको मिलान कर कर पहले इसको क्या करेंगे, स्कैन कर कर यहाँ से इसको अपलोड करेंगे और यहाँ से इसको प्रीव्यू देखेंगे। अब कहेंगे सर कि अगर हम बाद में इसको अपलोड करेंगे तो क्या मेरा फॉर्म फिर से शुरू से भरना होगा? तो भाई मेरे ऐसा नहीं है। अगर आपके पास प्रिंटर नहीं है, किसी दुकान पे जाते हैं इसे प्रिंट लेने, तो बिल्कुल आप जाए, इसको सिंपली लॉग आउट आप कर सकते हैं। यहाँ पर लॉग आउट का ऑप्शन है, लॉग आउट कर दीजिए। पुनः लॉगिन करने के लिए इस Website पे आइएगा, यहाँ पर लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करिएगा, अपना जो आधार नंबर, मोबाइल नंबर को डालकर लॉगिन करेंगे, यहीं पर आपको रिडायरेक्ट करेगा। उसको पुनः क्या करेंगे, यहाँ से स्कैन करके अपलोड करेंगे और यहाँ से अपलोड वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार आपका फाइल सक्सेसफुल अपलोड होता है। नेक्स्ट वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है, थोड़ा सा वेट करेंगे। आपका रिफंड के लिए आपका जो फॉर्म है सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है। आपका यहाँ पर देखेंगे एक जो रेफरेंस नंबर है वो भी मिल चुका है और क्लियर बताया गया है कि इस बेस पर आपकी जो भी डिटेल है उसको वेरीफाई होगी और इसकी जो जानकारी है आपके आधार से जुड़ा मोबाइल नंबर पर मिलता रहेगा और 45 दिनों के अंदर में वेरिफिकेशन होने के बाद आपके जो सोसाइटी द्वारा जैसे ही अप्रूवल होगी ये अमाउंट आपके जो बैंक अकाउंट है उसमें भेज दिया जाएगा। आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, सिंपली यहाँ से एग्जिट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, आप लॉग आउट हो जाएंगे। तो ये फुल प्रोसेस थी इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करने का, हमने सबमिट तक की प्रोसेस आपको दिखाया। video अगर आपको पसंद आ हो तो इसे लाइक शेयर जरूर करें और आपके मन में अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।